राधे राधे संसार में दो तरह की बुद्धी वाले लोग होते हैं एक व्यावसाई और एक अव्यावसाई तो व्यावसाई किसको करते हैं? जिसको एक निश्चित पत पर चलने के लिए सुनिश्चित मार्ग मिल जाता है और उस पर चलने के लिए अपने वीवेक को साउधान रखता है उसको व्यावसाई बुद्धी करते हैं, व्यावसाई अप्मी का बुद्धी और जिसका कोई ठीका नहीं कि कभी किधर चल पड़ेगा कभी किधर चल पड़ेगा उसको अव्योसाई बुद्ध दिखाते हैं जैसे एक निश्चे कर लिया उसको संस्क्रित में निधिध्यासन भी करते हैं उसको डिटर्मिनेशन भी करते हैं तो डिटर्मिनेशन वाली जो बुद्धी होती है उसको व्योसाई बुद्धी करते हैं उसको निधिध्यासन भी करते हैं उसको व्योसाई बुद्धी करते हैं और वो एक निश्चित दिशा में कटिबद्ध होकर चलाने के लिए प्रेरेद करती हुद्ध है और आव्योसाई क्या होती जिसमें कोई डिट्रमिनेशन नहीं होता है कोई निजिध्यासन नहीं होता है जहां चल गए वो इस रंग में रंग है नास्तिकों की तरफ चले गए तो नास्तिक हो गए आस्तिकों की बीच में आस्तिक हो गए और यदि मिल गए लोग विद्ध्वसक बुद्ध वाले तो विद्ध्वसक हो गए श्रीजिनात्मक बुद्धी वाले साथ ही मिल गए तो श्रीजिनात्मक हो गए कोई ठीकाना नहीं रहता जिनका अर्थात उनका खुद का निलने उनकी बुद्धी में नहीं रहता है बुद्धी निणयात्मक नहीं होती निष्ट्यात्मक नहीं होती उसमें कोई दिटर्मिनेशन नहीं होता है उसको अव्यवसाई बुद्धी करते हैं उसमें क्या होता है? कि कोई दाएर यह नहीं होता है विशास और श्रद्धा नहीं होती है और वो स्थिरता नहीं होती है जैसे किसी ने कहा दिया कि कुओ खोदो तो पानी मिलेगा तो थोड़ा खोद करके जाका नहीं मिला तो फिर छोड़ दिया फिर दूसरे जेका खोदा फिर टीछे खोदा और निश्टी आत्मी का पुद्धिवाला क्या करेगा एक ही कुए को खोदता जाएगा, खोदता जाएगा खोड़ता जाएगा तो फानी मिल जाएगा अब जिसकी निश्यात्मी का बुद्धी नहीं है अब यह साई बुद्धी है तो थोड़ी जर में ऊप जाता है कोई भी साधने करेगा कोई भी कारे करेगा थोड़ी जर में ऊप जाएगा फिर छोड़ देगा फिर दूसरी साधन नहीं होती है, उसी को अव्यावसाई बद्धी कहा जाता है, तो अव्यावसाई बद्धी सादक के लिए नहीं होती, व्यावसा इत्मिका बद्धी होती है।